आपसाब का मदू की रिष्वाहामे सुप बनाने जा रहे हैं बंगे तेस्टी होने के साथ बहुत है थेल्गी देए' है की आदा किलो पालगिक लेलिया है उसको अच्छाकर कि दो शम्योखãy है उसको दूट्थ निकाल दि है और गौनента काती है चार हरी मिर्च, आठ कलिये लस्तुन की, एक बड़ा टुकड़ा अत्रक्का, जिसको हमने उसको भी हमने मोटा मोटा काट लिया है, एक बड़ा चम्मच मक्खन, सफेद नमक स्वादो नुसार, काला नमक स्वादो नुसार, जितना हमने सफेद नमक लेना है, उतना ही समान मा जाने काला नमक भी लेना है एक बड़ा चम्मच कॉर्ण फ्लार आदा चम्मच काले मेच अब सबसे पहले हमने हल्का सब्जियों को भूनेंगे कुकर में उसके लिए ग्यायस और करेंगे कि याइस ओन करके कुकर रख दिया है कि कुकर में हमने मखण डाल देंगे मखण को पिगलने देंगे आज तेज रखनी है मखण पिगल चुका गरम हो गया है उसमें हमने साबुत कलिय लसुन की डाल देनी है कि अद्रख हरी मिर्च प्याच तक लगाता है चलाते हुआ है तेज आज में लगाता है लगाता है चलाते हुआ हमें एक मिर्ट हो गया है अब इसके हमें इसके हमने टामाटर डाल देंगे हैं अब हमने एक मिर्ट होना है थेज आज में तेज आज में एक माट हो गया है अब हमने पालग डालेंगे पालग को हमने सब्सीरियों के साथ अच्छी से मिला लेना है सफेद नमक डाल देंगे काला नमक पालग को भी एक मिन भूनने के बाद हमने दो पटोरिस में पाई डाल देना है पानी डालने के वाद हमने एक बार अच्छी से हिला लेना है तक हमने मद्दे माच में पालग को पकाना है प्रवार्ण प्रवार्ण दूर्ण जाने दूर्ण सेद आचुकी है यहायस बन जादेंगे और दो मिट के बाद हमने कुकरा ठकन कोला है उसके आद में पालप को छाल लेगे दो में ठोगे हैं स्टीम में निगल गई है अबने कुकर का ठकन खोलना है और पालप को हमने छान लेंगे हमने पानी अलग कर लिया है अब इस पालप को हमने एक अलग बर्तर में डाल देंगे और ठंड़ा होने के पाथ हमने इसको मिक्सी में पीस लेंगे त्पीसे अब्सक्राइब मिक्सी में हमने पालप को अच्छे से पीस लिया है अब इसको पानी के साथ हम पकाएंगे ग्यास ओन करके कढ़ाई रख दी है अब उसमें हमने पालप डाल देंगे पीसा हुआ जो हमने चानों में पानी तो भी डाल देंगे और इसमें वाला आने देंगे जब तक इसमें सूप में वाल आता है तब तक हम कॉन फ्लार और दूद को अच्छे से मिला लेंगे इसके बड़तन लेंगे और फ्लार डालेंगे प्लार आता है सूप में वाल आ चुका है अब इसमें हमने धीरे धीरे डालते हुए हमने लाते रहना है बोल को इससे गुटलिया नहीं बनती है इसको हमने तेज आज में दो मिट तब पकाना है दो मिट हो गया है अब इसमें हमने पीसे भी काली मश्ट डाल देंगे इसको भी हमने अच्छे से मिलाना है काली मिर्च भी सूप में अच्छे से मिल चुकी है अब हमने गैस बंग कर देना है और गैस बंग करने के बाद हमने आरद अब पता बारी कॉत डालेंगे उससे गारिश करेंगे और साती हमने एक बड़ा चमच नीबू का रस भी लेना है नीबू के रस डालने से सूप में और भी अच्छा टेस्ट आता है सूप बन के त्यार है अब हम पालक सूप को सर्फ करेंगे हेल्धी टेस्टी पालक का सूप बन के त्यार है इसे घर पर ज़रूर बनाएं और इसे आप गार्लिक ब्रेट के साथ भी सर्फ कर सकते हैं और भी टेस्टी लगता है और यदि मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी दवना ना भूले ताकि जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियो है अब तक पहले पहुंच सके धन्यवाद